हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उत्तर भर्ती कई महत्वपूर्ण अपडेट हैं इस एक वीडियो में और प्रमुखता से चार पांच अपडेट हैं जो मोटे मोटे अपडेट हैं, जो प्रमुख अपडेट हैं, जो ब्रेकिंग न्यूज़ टाइप के अपडेट हैं, उनको हम लोग इसमें चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात है कि डबल बेंच ने स्पष्ट ऑर्डर आज दे दिया है कि आज के दिन ही लोगों को पक्ष और विपक्ष को 24 घंटे का समय मिलता है। कल ही वो ऑर्डर पास हुआ था, हालांकि आज वो सभी लोग देख रहे थे, जिसमें एकदम स्पष्ट बोला गया था लखनऊ बेंच की तरफ से कि भैया पक्ष और विपक्ष वाले उत्तर कुंजी मैटर पर 24 घंटे के भीतर भीतर अपनी तरफ से जो भी उनको चीज़ें सबमिशन करना है, रिटर्न सबमिशन, वो सबमिशन कर दीजिए। कल इसका ऑर्डर सुना दिया जाएगा कि स्टे पर स्टे की ग्रांट जो सरकार की मांग थी वो हुआ है अथवा नहीं। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर है उसके खिलाफ सरकार रिव्यू पिटीशन दायर करेगी, ऐसा शिक्षा मंत्री का कहना है। और शिक्षा मंत्री ने एकदम स्पष्ट कहा है, अगर आप लगातार उनकी बात को देख रहे हो तो एकदम स्पष्ट उन्होंने आज के संदेश में जो उन्होंने तीन बजे लाइव करने की बात की थी, उसके पहले मुख्यमंत्री से उन्होंने बात की। और सबसे प्रमुख बात है कि सुप्रीम कोर्ट की इस आदेश के खिलाफ अपील करेंगे, शिक्षा मंत्री का एकदम स्पष्ट कहना है। और ये अपील इस वजह से क्योंकि आपके सुप्रीम कोर्ट ने अब भैया 10 से 12 मिनट 14 मिनट की सुनवाई में आप पूरा मैटर समझ लोगे। डबल बेंच पूरा आ, मतलब साल भर के लगभग समय ले लिया डबल बेंच ने, और मैटर को समझने में आप 10 से 14 मिनट में पूरे मैटर को समझ लोगे। इतने ज्ञानी तो नहीं हो गए हो जज जो भी हैं आप लोग, है ना। जो डबल बेंच में जज है वो भी अपने आप में बेहतरीन है। आज यू यू ललित साहब नहीं थे तो आप लोग बहुत ज्ञानी हो गए और तुरंत आपने जजमेंट पे दे दिया, जजमेंट पर जजमेंट इन्होंने दे दिया, बहुत बड़ी बात अपने आप में हिसाब से कर दी, है ना। तो ये सर, सरकार रिव्यू पिटीशन दायर करेगी। जिस प्रकार से शिक्षा मित्र बंधु लोग रिव्यू पिटीशन, क्यूरेटिव पिटीशन बार बार दायर कर करके कर करके 12 जुलाई की डेट को फिर से 9 जून को फिर पुनः सुनवाई के लिए ले आ देना बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में, है ना। तो सरकार तो सक्षम है इन सारी चीज़ों में और सरकार अपने हिसाब से काम करेगी। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है, मैं जो बार बार बोलता आ रहा हूँ, बड़ा हल्के में लिया जा रहा था लोग, मैं बार बार बोल रहा हूँ एकजुट रहिए, एकजुट रहिए, लेकिन एकजुटता का सवाल ही नहीं उठता। क्यों? क्योंकि हमको तो अलग अलग मुद्दे पर घूमना है, हमको तो जातिवादी करना है, हमको एमआरसी मुद्दा लेना है, हमको ओवरलैपिंग करना है, हमको ईडब्ल्यूएस मुद्दा लेना है, हमको अर्हता तिथि वाला एक मुद्दा निकल कर आ रहा था। भैया भीख मांगते हैं लोग, चंदा चोरी करते हैं एमआरसी मुद्दे पे, एमआरसी मुद्दे के ढोल नगाड़ा बजाते हैं और पिटीशन दायर कर देते हैं कोर्ट में, किसके खिलाफ? अर्हता तिथि के लेकर। <laughs> लेकिन भैया अर्हता तिथि वाली जो क्रियाकलाप थी वो खारिज हो चुकी है और जो अर्हता तिथि 22 तारीख है, 22 को आप 5 तारीख करने वाले थे, वो नहीं होगी किसी भी रूप में, ठीक है ना। तो अर्हता तिथि आपकी 22 दिसंबर 2018 ही रहेगी, परेशान बिल्कुल मत होइएगा, ये ऐसे ही चलेगा, ठीक है। इसका ऑर्डर भी आप देख लीजिए।
तो ये ऑर्डर है आज का, यहाँ पर देख सकते हैं ऑर्डर डेट 9 जून 2020 और यहाँ पे है आपका रिट पिटीशन नंबर इकतालीस सत्ताईस ऑफ 2020। पिटिशनर है Devendra Singh and seven others, respondent था यूपी स्टेट। और ऑनेबल अश्विनी कुमार मिश्रा जी ने ये पूरी बात को सुना और इन्होंने एकदम स्पष्ट बोला है कि गवर्नमेंट का जो ऑर्डर डेटेड 16 मई 2020 strictly in connivance with clause one fourth of the guideline originally notified by the board by of basic education for such purpose. और इसके लिए आपके रिक्रूटमेंट में यहाँ पर देख सकते हैं डेट क्या है, 22 दिसंबर 2018 has been treated as the date for considering eligibility of the application concerned. ठीक है ना भैया, तो ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं किसी को भी कि ये बैच बाहर हो जाएगा, फलाना बैच बाहर हो जाएगा, अहर्ता तिथि ये है। तो ये तो सभी जगह मैंने कल एकदम इस पर विस्तृत एक वीडियो डाला था कि भैया 22 दिसंबर ही एक डेट है अहर्ता तिथि को लेकर, जो काउंसलिंग के समय भी प्रत्येक जिले वाले भी यही बोल रहे थे कि शैक्षिक अहर्ता आपकी 22 दिसंबर 2018 के पूर्व की होनी चाहिए, है ना। तो इसको लेकर डेट डेट खेलने की क्या आवश्यकता थी, जो सीधी सी बात है कोर्ट के द्वारा खारिज कर दिया गया, दोबारा आप इस बात को लेकर नहीं जा पाएंगे। अब सबसे इम्पोर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट, और इधर सरकार ने एसटीएफ की जांच के आदेश दे दिए गए, जैसा शिक्षा मंत्री का बयान आया है और एसटीएफ को भी कमान सौंप दी गई है। शिक्षा मंत्री के लाइव आने से पहले वो मुख्यमंत्री के पास गए थे और उनसे जो संबंध में इस संबंध में बातचीत हुई होगी, तो उम्मीद यही है कि सरकार ये चाहती है कि जुलाई में जब भी डेट लगे या जो भी डेट आगे हो उसके पहले पहले जितने भी अनियमितताओं का प्रश्न उठा रहे हैं इस समय, देखिए जितने राजनीतिक पार्टियां हैं वो रोटी सेकने का अपना काम करेंगी, क्योंकि जब आपको ज़रूरत थी पिछले डेढ़ वर्षों तक, तब कोई भी साथ आने वाला नहीं था, ना मीडिया साथ में दिखी थी आपको, ना कि कोई साथ में दिखा था। जब चयन सूची सड़सठ आठ सड़सठ की आ गई है और उसमें जो वैलिड लोग हैं, वैलिड की ही बात करूंगा मैं, फर्जी लोगों की नहीं बात करूंगा, जब आ चुकी है और लोग जब फेलियर घोषित हो चुके हैं उस चयन सूची के आधार पर, तब हर जगह ढोल मजीरा पीटना शुरू कर दिया लोगों ने और हाय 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 दुहाई शुरू हो चुकी है सबकी, है ना। इसके पहले कोई नहीं दिखा था। और यही मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जब तक आप एकजुट नहीं होगे तब तक ऐसे ढोल मजीरे बजेंगे। आप अपनी एकजुटता दिखाओगे और जहाँ पर भी ये विरोधी कोई भी प्रश्न पूछते हैं तो आपकी एकजुटता वहाँ पे समक्ष एक बड़े कह सकते हैं कि दीवार के रूप में काम करनी चाहिए विरोधियों को परास्त करने के लिए, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी एसटीएफ को जांच दे दी गई है, जितने फर्जी लोग हैं वो पकड़े जाएंगे और अच्छे से उनकी खातिरदारी भी की जाएगी। और देखिए छोटी छोटी बातों को मुद्दा बनाया जाता है, जैसे एक तिवारी वाला मुद्दा बनाया गया, बाद में उनके पिताजी ने स्वयं कबूल किया कि उसने बच्ची ने जानबूझकर वो गलती कर दी है, है ना। अब आप उस पर क्या बोलोगे जो इतने दिन से जातिवाद का मुद्दा बना बनाकर घुमाया जा रहा था कि तिवारी है ओबीसी कैसे लिख दिया। अभी एक तो है, अभी अभी लोग मानेंगे नहीं, अभी लोग को, को मारना नहीं है अभी इस पर, अभी लोग बात करेंगे, अलग अलग वर्गवार लोगों को बांटने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इन सारी चीज़ों के बीच में आप कितने एकजुट हो अपने मुद्दों को लेकर, वो इम्पोर्टेंट है, है ना। तो परेशान किसी को होने की आवश्यकता नहीं है। बाकी जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी उस पर हम बातचीत करेंगे, लेकिन आपकी एकजुटता सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्विटर के माध्यम से जो आप काम करने वाले हो, एक हैशटैग का निर्माण करिए पर्टिकुलर टाइम पीरियड में और उस पर बात करिए लगातार कि जितने सेलेक्टेड हैं, सूची के लोग हैं, जिनकी सूची निकल जिला आवंटित हो चुका है, वो लोग क्या करें, इन सारी चीज़ों के बीच में मानसिक प्रताड़ना कब तक झेलें, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। धन्यवाद।